हेलो दोस्तों, S.k electronics_work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए मेरे सामने एलईडी स्ट्रीट वाली लाइट आई है, मतलब street light है लेकिन ये एलईडी बल्ब में है, तो ये रिपेयर होने आई है। कस्टमर का कहना यह है कि सर हमने इस पर एमसीबी लगा रखी है चटकने की जगह, वो बार बार ट्रिप हो रही है, यानी कि इसमें कहीं ना कुछ शॉर्टिंग है या कोई फॉल्ट ऐसा है जो कि बार बार वो ट्रिप कर रहा है। दोस्तों इसको खोल के देखेंगे इसमें ऐसी क्या समस्या आई है जिस कारण ये प्रॉब्लम आ रही है। खोलने से पहले मैं चाहता हूँ कि आपको एक बार मैं चेक करके दिखाऊँ। चेक इसको कैसे करेंगे कैसे नहीं, सभी चीज़ मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना तभी अच्छे समझ में आएगा, वरना समझ में आने वाला नहीं है। देखिए दोस्तों मैं यहाँ सीरीज बोर्ड की तरफ चलता हूँ। देखिए मैं सीरीज बोर्ड में इसके डायरेक्ट वायर लगाता हूँ, इसे आपको याद खास रहे ध्यान, इस तरह की समस्या आती है तो सबसे पहले आप सीरीज बोर्ड में लगानी है। देखिए मैं सीरीज बोर्ड में लगा रहा हूँ तो बल्ब फुल ग्लो हो रहा है। देखिए दोस्तों फुल ग्लो हो रहा है, मैंने अभी मीटर ऑफ किया हुआ है, कभी आप ये समझो मीटर नहीं चल रहा। तो दोस्तों देखिए बल्ब मैं अच्छे से पकड़ता हूँ इसको ज़रा, देखिए मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे सीरीज़ वन एफ यानी कि सीरीज़ वन का बल्ब देखिए वन इस तरह से यानी इस पिन पर लगाना, देखिए फुल ग्लो हो रहा है, यानी कि हमारी लाइट में कहीं ना कहीं कुछ शॉर्टिंग है। अब इसमें शॉर्टिंग कहाँ है, कैसे का है, क्या चीज़, सभी डिस्कस करेंगे और उसे रिपेयर करेंगे। मैं फिर से आपको देखिए दिखाना चाहता हूँ। देखिए फुल ग्लो हो रहा है बल्ब, यानी कि इसमें कहीं ना कहीं इसमें एलईडी लाइट में हमारी में समस्या है street light में, तो इसको रिपेयर करेंगे। देखिए फुल ग्लो है, कोई दिक-, इसमें कोई दिखाने वाली बात नहीं दोस्तों, कुछ इतना वो नहीं है। तो अब देखिए इसे हम रिपेयर करेंगे। अभी मैंने भी नहीं देखा इसमें क्या है क्या नहीं है, इसे खोल के देखते हैं। दोस्तों इसको यहाँ पे एल एन की से खोलेंगे। तो सबसे पहले एल एन की से खोलने से पहले हम मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे यानी कि बजर मोड पे लगाइए आप, और उसके बाद में जो इसकी मेन लीड है उस पर दोनों प्रोब रखिए, कोई सी कोई सी पे रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। और देखेंगे यहाँ पे देखिए गाइस फुल शॉर्टिंग आ रही है। अगर हम इसे डायरेक्ट लाए तो भस्ट बोल सकते हैं, यानी कि आपकी लाइन भी ख़राब हो सकती है। तो इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों कोई भी अगर इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट है आप उसे चेक करना चाहते हो आपको इलेक्ट्रॉनिक आइटम है तो उसे आप डायरेक्ट चेक ना करें कभी भी, ठीक है ना, जो आपके पास रिपेयर होने के लिए। दोस्तों इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए यहाँ पे एक पेच लगा है ये वाला, तो इसको एल एन की से ओपन करेंगे। तो ये हमारा चार एम एम की एल एन की लगेगी। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये इस तरह की एल टाइप की चार एम एम की, ये टपारिया की ला रखी है मैंने कंपनी की, तो आप कोई भी कंपनी ले सकते हैं। देखिए चार नंबर की लगेगी इसमें। तो इसे यहाँ पे इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे दोस्तों, इसे क्लॉकवाइज नहीं एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे, इससे हमारा ये खुल जाएगा बहुत ही आसानी से। इसके अंदर एक ड्राइवर लगा होता है जो कि मैं आपको अभी दिखाना चाहता हूँ। देखिए हमने ये पेज खोल दिया, तो इसे हम बाहर निकालते हैं। देखिए गाइस यहाँ पे काफ़ी काला पड़ा हुआ है, या तो वो फूकने से काला हो रहा है या फिर इसमें से कोई धुआं निकला है किसी कंपोनेंट में से। तो देखिए गाइस इस तरह इस तरफ यहाँ पे काला हुआ हुआ है। दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा था बहुत अच्छी बात है। दोस्तों देखिए यहाँ पे काफ़ी धुआं भी लग रहा है।
तो अब इसमें सबसे पहले आपको मैं ज़रा एक बार चीज़, कुछ छोटी छोटी चीज़ दिखाना चाहता हूँ इसमें। इसके वाटेज वगैरह दिखाना चाहता हूँ कितने वाट की है और कितने आउटपुट वोल्टेज निकाल, क्योंकि जब तक आपको पता नहीं कितनी आउटपुट वोल्टेज निकाली और कितनी इनपुट है तो आप क्या चीज़ चेक करोगे, ठीक है ना। दोस्तों देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, इनपुट तो वही है सिंगल फेस, थोड़ा सा स्प्रे करके इसको साफ़ करता हूँ पहले कपड़े से। तो काफ़ी धुआँ जम चुका है, कोई ना कोई कंपोनेंट में से इसके धुआँ निकला हुआ है। तो दोस्तों देखिए मैंने काफ़ी अच्छे साफ़ किया इसको, और यहाँ पे देखिए 220 वोल्ट इसको हम देते हैं। इस ये हमारी यहाँ पे आउटपुट के लिए वोल्टेज हमारे यहाँ पे 70 वोल्ट है, और यहाँ पे देखिए 45 वाट आउटपुट निकाल दिए, सिंगल फेस पे चलने वाली है। तो यानी कि 70 वोल्ट आउटपुट है इसकी, यानी कि लोड पे वही 10 वोल्ट कम हो जाएंगे, यानी 60 वोल्ट। अब देखिए गाइस यहाँ पे एक प्रोटेक्शन लगा हुआ है इसमें, प्रोटेक्टर बोल लिए आपको प्रोटेक्शन के लिए लगा हुआ है इसमें। ये किस लिए लगा है देखिए यहाँ पे ये सबसे पहले ये प्रोटेक्शन है। ये क्या होता है 270 वोल्ट से ऊपर जाने पर ये हमारा शॉर्टिंग हो जाता है। इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं, एमओवी लगा हुआ है जो कि हमारा प्रोटेक्शन के लिए लगाया जाता है। तो ये हमारा 10 एम्पियर तक भी ले सकता है। तो दोस्तों ये हमारा प्रोटेक्शन ओवर वोल्टेज की वजह से ख़राब हो जाता है, इसकी वजह से भी शॉर्टिंग बन जाती है। तो इसको सबसे पहले चेक करेंगे, यहाँ पे देखिए इनपुट लिखा हुआ है, इधर आउटपुट। तो दोस्तों सबसे पहले इसे चेक करेंगे। इसे चेक करना कैसे है, यहाँ पे प्लस देखिए लाइव और न्यूट्रल के, यानी ये वाले दो वायर निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए तीन वायर लगे हुए हैं, पहला लाइव, दूसरा न्यूट्रल, तीसरा अर्थ। तो अर्थ का भी नहीं निकालेंगे, न्यूट्रल का और फेस का, यानी कि जो हमारा लाइव है, इन वायर वायर को निकाल के मल्टीमीटर पे अब जाएंगे। कहीं हमारा ऐसे भी हो सकता है लीड भी शॉर्ट हो सकती है। तो सबसे पहले इसे ही चेक करेंगे, यहाँ पे दोनों को मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पे रखा रहने देना है आपको, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, देखिए बिल्कुल आप दो तीन ओम्स दिखा रहे हैं, यानी कि आगे इसमें कहीं शॉर्टिंग है। अब शॉर्टिंग क्या चेक करनी है, यहाँ पे देखिए हमारे जो ड्राइवर लगा हुआ है अंदर की तरफ डीसी कन्वर्टर, तो इसको इसमें से भी वायर निकालेंगे, यानी कि जो हमारा रेड वाला है और ब्लैक वाला है, देखिए दोनों वायर निकाल देना है। अब फिर से इसको चेक करेंगे, ये ही शॉर्टिंग तो नहीं है। तो इसको कैसे चेक करना है, अब देखिए जो हमारे आउटपुट वाले वायर हैं इन पे भी आपको लगा के देखना है। अगर रीडिंग आती है तो गलत है, रीडिंग नहीं आएगी तो सही है। तो देखिए गाइस यहाँ पे भी चार पाँच ओम्स तीन ओम्स शो हो रहे हैं, तो यानी कि फुल शॉर्ट है। इसको हम बाहर करेंगे हम यहाँ से। तो हमारे प्रोटेक्शन जो लगाया गया है प्रोटेक्शन के लिए, तो देखिए गाइस फुल शॉर्ट है, तो इसको हम बाहर निकाल देंगे। दोस्तों आप चाहें तो आप इसे नया लगा सकते हो, अगर आपके पास अवेलेबल है तो लगा दीजिए, अन्यथा आप इसको डायरेक्ट भी जो हमारा ड्राइवर बोर्ड है सब पे सप्लाई लगी हुई है, आप इसे डायरेक्ट भी लगा दो, क्योंकि उसके अंदर भी एम ओ वी दो से तीन लगे हुए हैं। सिर्फ इसमें ये जो क्या है, इसमें एक एम ओ वी लगा हुआ है अंदर और एक हमारा फ्यूज़ लगा हुआ है। तो ये हमारा बिल्कुल शॉर्ट है, इसको एक तरफ रख देंगे। आप इसको डायरेक्ट भी चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस थोड़ा कनेक्शन सही करने हैं, लाइव पे लाइव, न्यूट्रल पे न्यूट्रल और अर्थ पे अर्थ। अब देखिए यहाँ पे पहले लाइव और न्यूट्रल पे इसी तरह बजर मोड पे मल्टीमीटर लगा के चेक करेंगे, यहाँ पे शॉर्टिंग तो नहीं है। देखिए गाइस यहाँ पे हमारी सप्लाई में कोई शॉर्टिंग नहीं है।
देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है। अभी हम सप्लाई को खोलने से पहले इसको यहाँ पे मेन एसी दे के चेक करेंगे। ये तीनों वायर यहाँ पे लगाएंगे, इस कनेक्टर को खोल लेंगे दोस्तों। दोस्तों मैं आपको फिर भी बताना चाहूँगा, अगर आपके पास प्रोटेक्शन ये है तो आप लगा दीजिए, अन्यथा नहीं है तो आप डायरेक्ट भी लगा दीजिए, कोई समस्या नहीं है, क्योंकि इसमें एमओवी देखिए लगा हुआ है। देखिए वहाँ आप देख सकते हो काफ़ी सारे एमओवी लगे हुए हैं जो कि हमारे प्रोटेक्शन के लिए होते हैं ओवर वोल्टेज। तो इसमें डबल प्रोटेक्शन था तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें वायर को इन्हें थोड़ा अंदर की तरफ खींच के इन्हें डायरेक्ट लगा सकते हो, पर लेकिन याद रहे जो जहाँ का वायर है वहीं लगाना है। आप लगाना कैसे मैं आपको बता देता हूँ। पीले वाला वायर अर्थ पे लगाना है आपको, ठीक है। पीले वाला यानी ग्रीन सा जो है ये अर्थ पे लगाना है। इसको थोड़ा सा काट लेंगे, ज़्यादा बड़ा है, यानी कि फिक्स कर देना है। पहले ये मैं सभी स्टेप बता रहा हूँ दोस्तों। अगर आपका ये फिर भी नहीं होगा ना दोस्तों, मैं आप तो सब करके ही जाएंगे, जो भी हो रहा है हम इसे ठीक करके जाएंगे, ठीक है ना। फिर भी आपकी इससे रिलेटेड इस सर्किट से आपका पूरा जल चुका है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, सब कुछ मैं उसमें बताया। अगर आपका पूरा सर्किट जल भी गया तो उसको दोबारा से कैसे करेंगे। तो दोस्तों देखिए मैं इसका न्यूट्रल पे न्यूट्रल लगा देता हूँ, बीच वाला न्यूट्रल का है, फर्स्ट वाला लाइव का है और जो थर्ड वाला है हमारा अर्थिंग का है, ठीक है दोस्तों। देखिए तीनों वायर कनेक्ट हो चुके हैं। अब इन्हें दोस्तों देखिए अभी रेड वाला रह चुका है, अब रेड वाले को लगा देते हैं टाइट, इन्हें टाइट कसना है तीनों कनेक्टर में, तीनों अच्छे से। अब देखिए साइड में ये नहीं आ पा रहा, इसमें थोड़ी सी पीवीसी को हम इसे छोड़ लेंगे, मतलब इसका जो कवर मतलब पीवीसी है जो रबड़ की वायर की, इसको अच्छे से छोड़ लेंगे और साइड से हम इसकी वायर कर देंगे जिससे कि वायर कटे ना और बिल्कुल सेट आ जाए। देखिए गाइस वायर बिल्कुल सेट आ चुकी है। अब ज़रा से फिर से हम सीरीज़ बोर्ड में चेक करेंगे, ठीक है दोस्तों। ये है हमारी मेन लीड जो कि हम एलईडी लाइट में लगा के उस सीरीज़ बोर्ड तक पहुंचाएंगे। तो थोड़ा सा मैं घुमा लेता हूँ क्योंकि जो डीसी सेक्शन है दोस्तों इधर की तरफ है, देखिए इस पर हमें वोल्टेज चेक करनी है, क्योंकि दोस्तों जब आपकी ठीक हो जाए ना उसके बाद इसकी आउटपुट वोल्टेज भी चेक करनी है कि आउटपुट वोल्टेज गलत तो नहीं दे रहा, सही तो नहीं दे रहा। अब ये क्या चेक करेंगे, अभी हम इसे देख देखिए सीरीज़ बोर्ड में डायरेक्ट लगाते हैं, देखिए सीरीज़ बोर्ड में, ठीक है ना। सीरीज़ बोर्ड में देखा देखिए देखिए अब बल्ब, बल्ब तो ग्लो नहीं हो रहा पर लेकिन हमारी लाइट ग्लो हो चुकी है। देखिए वहाँ एक छोटी सी एलईडी लग रही है वो भी चल चुकी है, यानी कि हमारी एलईडी पर चल चुका है। फिर भी हम इसकी एक बार वोल्टेज कंफर्म करेंगे, साठ वोल्ट तो मिनिमम होने चाहिए इसमें। देखिए इस इकसठ पॉइंट तीन वोल्टेज आ रहा है मल्टीमीटर को 200 वोल्ट डीसी पे सेट करने पर। देखिए प्रॉपर वोल्टेज है, ये फिक्स वोल्टेज है, कोई दिक्कत नहीं है, डीसी के ओरिजिनल वोल्टेज आ रहे हैं, कोई समस्या नहीं है। तो दोस्तों वोल्टेज हमारे प्रॉपर है, अब इसमें कुछ भी छेड़ने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास मैं फिर भी बता रहा हूँ प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन हो तो आप लगा दीजिए, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं, से आप पैक कर सकते हो। पर निगेटिव कमेंट मत करना सर आपने लगाया नहीं, आपने उसका नुकसान कर दिया, वो कर दिया, ऐसा नहीं है।
क्योंकि इसमें एम और लगा हुआ है। दोस्तों हमने कस दिया है यहीं पे। अब हम फिर से आपको डायरेक्ट चला के दिखाते हैं, इसकी रोशनी दिखाते हैं। दोस्तों हमारी ये पूरी हो चुकी है। अगर आपका सर्किट पूरी तरह जल चुका है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो भी मैंने वीडियो बना रखी है, तो आप जाके देख सकते हो। देखिए दोस्तों पूरी प्रॉपर वर्क कर रहा है ये, बहुत अच्छे जल रही है लाइट। तो हम कस्टमर को इसे दे देंगे और हमारा चार्ज हम आप उससे कस्टमर से सिर्फ पचास रुपये सर्विस लेंगे और ये प्रॉपर ओके है। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी रिपेयर कर सकते हो कोई भी street light. Thanks for watching, video देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आज के लिए इतना दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।